हेलो फ्रेंड्स आज की मूवी एक ट्रू स्टोरी पर बेस्ट है हमें इस मूवी में बहुत ही ब्यूटिफुल फ्रेंड्शिप दिखाई गई है इसके IMDb rating 8.5 है और लोगों बहुत ही पसना आई है अंटचेबल से 2011 की एक फ्रेंच मूवी है तो चली टारिकली स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें गाड़ी में फिलिप और ड्रिल्स दिखते है ड्रिल्स गाड़ी चला रहा होता है ये रात में ड्राइव के लिए बाहर आयो हुए होते है ये एक सिगनल वर पोचते हैं, उनके सावने बहुत सारी गाड़िया होती है, इन्हें वेट करना अच्छा नहीं लगता, डिल्स फिर रॉंग साइड से गाड़ियों के लाइन तोड़ कर आगे पोच जाता है, डिल्स को फास गाड़ी चलाना अच्छा लगता है, सीटी से भ बहुत ही फास गाड़ी चलाता है, टनल्स वेगरा से अलग-अलग रस्ते लेकर एक जगापर आ जाता है, ये बहुत ही खुश हो जाता है, ये सेलिपरेट करने लग जाता है, कि इसने पुलिस को जलावा दे दिया है, एक जगापर पोच जाता है, और तभी पुलिस ही इस बहुंुज से जब फोने लगता है, वे इसे मैं हॉस्पिटल लेकर जा रहा था, तुमने जो हमे रोका है, इसे isकी कοιπόνर sometime बहुत ही worse हो रही है, इसे fits आlast से पुलिस जब फिलिप को देखती है, तो फिलिप में नातक करने लग जाता है, उसके मुझ से फोम आ रहे है इसा वो सब नाटक करता है पुलिस अब डर जाती है फिलिप और भी प्रेशर बनाता है वो कहता है अब हम लेट हो चुके है यह तुमारे वज़े से मर सकता है पुलिस फिर उसे बोलते है हम तुमें एक स्पेशल इफ्ट देंगे वो इने protection देंकर होस्पिटल तक छोड़ देते है फिलिप और इस हास्ते होस्पिटल तक आ जाते है जब पुलिस वहाँ से चली जाती है और इनकी स्टेचर आती है यहाँ से गाड़ी भगा कर वो चले जाते है यह जो हमारा सीन था एक फ्यूचर का सीन था अब हमें पास दिखाय जाएगा एक job interview चल रही होती है यह हमें दिखता है यह job interview फिलिप के caretaker के लिए होती है फिलिप handicapped है उसे एक permanent caretaker की ज़रुवत होती है अपनी एक beautiful assistant के साथ यह बहुत सारी interviews ले रहा होता है जो भी सब interview देने के लिए आये होती है यह बहुत ही जादा qualified होती है इस interview में deals भी आये होता है deals के पास इसकी खुछ भी knowledge नहीं होती इसको पता होता है कि इसका job नहीं लगने वाला तो वो wait नहीं करता और अंदर आ जाता है और अंदर फिलिप से कहता है मुझे सिर्फ sign चाहिए उसे benefit चाहिए होता है इसके पास already दो rejection होते है अगर इसको तीन rejection मिल गए तो सरकार इसे जरा पैसे देगी और इसे unemployment benefit मिल सकते है deals केता है कि मुझे पता है कि मुझे job नहीं मिलने वाला तो मुझे जल से जल यह sign दे दो फिलिप इसे बात करने लग जाता है उसे music के बारे में वो पुछता है इन दोनों की music की taste होती है यह बहुत ही अलगल होती है पर एक artist को यह दोनों जानती है एक healthy debit के बाद फिलिप कहता है कि मैं तुम्हे sign नहीं दे सकता फिलिप के हाथ भी काम नहीं करते तो कहता है कि कल तुम आ जाओ कल में तुम्हे sign दे दूँगा फिलिप डिल्स से पूछ लेता है कि अगर तुम्हें job करना होगा तुमारा कोई motivation है यहाँ job करने के लिए वो कहता है कि तुम्हारी assistant मैरे लिए motivation है ये असिस्टन डिल्स पर बिलेव नहीं करती, ये बहुत ही जादा स्टेट फॉरोड होता है फिर में डिल्स अपने घर आता हो दीखता है उसके घर पर बहुत सारे बच्चे होते हैं और ये सब इसके प्रदर एंसिस्टर्स होते हैं जब एक खिड़की से देखता है तो इसका एक चोटा बदर स्टीट गैंग्स में इन्वाल होता है इसे कनफरेंट करनी कोशिश करता है पर इसका चोटा बदर उसको कुछ भी नहीं बताता जब रात होती है तो डिल्स की एंड वहा थी है उसकी एंडो से बुच्छती है तुम कहा थे डिल्स कहता है कि वैकेशन में था वो उस पर चिड़ जाती है और खेह थी ही कि 6 माने हो चुके है मुझे पता है कैसे वैकेशन में तुम गए थे एक्च्वल में डिल्स ब्रिजर में गया होता है वो कहती है कि जिस तरह से तुम अपनी लाइफ जी रहे हो वैसा नहीं चलेगा तुम ए रिस्पॉंसिबिल्स लेनी चाहिए तुम अगर जेल में जाते रहे तुम कैसे वैसे कमा सकते हो कैसे हम सब को सपोर्ट कर सकते हो वो फिर डिल्स के पास आती है और कहती है कि अब तुम इस घर से निकल जाओ वे तुमारी रिस्पॉंसिबिल्टी नहीं ले सकती डिल्स भी वहाजी चला जाता है अपने फ्रेंड्स के साथ हैंग आउट करता है नेक्स दिन फिर फिलिप के पास आता है घर में जब आता है तो फिलिप की असिस्टन पर फिर से लाइन मारता है फिलिप के एक सर्वंट इसे पुरा घर दिखाती है डिल्स केता है कि मुझे सिर्फ लेटर चाहिए मुझे घर दिखाने कोई भी ज़रूरत नहीं है सर्वंट के थी कि फिलिप ने मुझे बताया है कि तुम्हें पूरी हाउस टूर देनी है उसे एक रूम में लेकर आती है यह बहुत ही शांदार रूम होता है इसे बाथरूम बगरा दिखाती है यह रूम देखकर इसे बहुत ही अच्छा लगता है जब बाथरूम देखता है तो यह बिलिव नहीं कर पाता कि इतना अच्छा भी बाथरूम हो सकता है सर्वंट फिर दिल्ज को फिलिप के पास लेकर आती है फिलिप उसे कहता है तुमार लेडेर है वहाँ दिल्ज उठा लेता है जाते जाते फिलिप उसे रोग लेता है उसे कहता है कि क्या तुम hard work कर सकते हो क्या ऐसे ही तुमें सरकारी benefit पर जीना अच्छा लगता है फिलिप handicap लता है तो उस पर वो jok करता है क्या तुमें भी low को और depend रहना अच्छा लगता है फिलिप फिर उसे job offer देता है डिल्स को भी ये मसाज सिखाय जाता है ये उसे बहुती बोरिंग लगता है तो वहाँ सो जाता है ये उसे डाटती है और ये सब मसाज करवाने के लिए बोलती है डिल्स को विल्चेर पर बिटाता है उसे शौवर में लेकर जाता है उसे शाम्पू का अगरा लगा रहा होता है तो वो कहता है कि ये तो फोम ही नहीं बन रहा फिलिप की डॉक्टर कहती है कि ये पेर का शाम्पू है डिल्स को ये बहुत ही आजिब लगता है कैसा कैसे हो सकता है पेर के लिए अलग शाम्पू, सर के लिए अलग शाम्पू फिलिप की बात complete होने के बाद डिल्स को उसे एक stocking पहनाने होती है यह लड़किया पहन दी है और यह फिलिप पहन रहा है तो इसे बहुत weird लगता है यह फिलिप से पूछ लेता है यह तो लड़किया पहन दी है यह तुम क्यों पहन रहे हो वो कहता है, यह मेरे पेर को रिलाक्स करने में हल्ग करता है वहाँ ग्लोस भी पढ़े हो गता है डिल्स सर्वंट से पूछता है कि यह ग्लोस किस के लिए है इस सर्वंट उसे बता थी कि उसकी जो शीट है वो तुमें निकालनी पड़ेगी डिल्स इस पर बहुत ही अनकमफ़टेवल हो जाता है और कहता है कि यह कभी में नहीं करूँगा यह इसके लिए इंपॉसिबल होता है रात में डिल्स टेरिस पर होता है तो फिलिप की बेटी और उसका बॉइफ्रेंड वहाता है डिल्स उन दोरों में वहाँ से निकल जाने के लिए बोलता है नेकस दिन डिल्स जब फिलिप का मसाज कर रहा होता है तो गलसे से हाट कॉफी उस पर गिर जाती है फिलिप को कुछ sensation बेर में नहीं होता है तो उसे कुछ महसूस नहीं होता ये डिल्स को बहुत ही Amazon लगता है तो और भी कॉफी उस पर गिराता है ये डॉक्टर देख लेती है और उसे बहुत डाटती है वो कहती है कि वो जल सकता है फिलिप भी ये देखता है और उस पर हसता है अब नेक सीन में फिलिप के जो सब लेटर्स आये होए होते है इनको वो सब सौर्ट कर रहे होते है इसमें एक मसा सर्विस का भी होता है रिल्स उसे दिखाता है तो फिलिप उसे डस्विन में डालने के लिए बोलता है फिलिप यह अपने रियर रख लेता है एक special letter भी यहा होता है जो फिलिप उसे एक personal fan में रखने के लिए बोलता है जब रिल्स फिलिप को खाना खिला रहा होता है तो फिलिप की असिस्टन भी भाहा आती है उससे देखने लग जाता है और फिलिप के आख में खाना जा रहा होता है रिल्स को हमें शयादी ने रहता कि फिलिप हैंडिकापट है इसे फोन भी दूर से ही देता है कि वो पिक अप कर सके फिर उसे याद होता है कि अरे इसके तो हाथ काम नहीं करते इसी तरह से इन दोनों की जो रिलेशन्शिप होती है इस डेवलोप हो जाती है जो मसाज का कूपन उसने रखा था वो अपने लिए मंगवा लेता है जो बार्टब था इसे बहुत जादा एंजॉय करता है इसकी यहां की जो लाइफ होती है इसका पुरा फाइदा उठा रहा होता है वो गाना लगा कर बात कर रहा होता है तो बेबी मॉनिटर में फिलिप की आवाज आती है पर इसे कुछ भी सुनाए नहीं देती फिलिप को आज बाहर जाना होता है एक वहन होती है जिसमें फिलिप बैटने वाला होता है फिलिप बहुत यमीर होता है और इसकी जो पार्किंग होती है इसे बहुत सादा गाड़िया होती है इसमें एक अच्छी सी racing car भी होती है ये तिल्स देखता है तिल्स फिलिप को कहता है कि इस भाइन में किसी भी घोड़ी की तरह किसी भी जानवर की तरह भी पीछे में नहीं डाल सकता ये race car खोलता है और इसमें फिलिप को बिटाता है ये जब डोर खोलते है तो वहाँ एक नेवर की गाड़ी पार्क ही होती है फिलिप कही भी जार नहीं सकता तो ये नेवर हमेशे यहाँ पार्क करकर चला जाता है ये नेवर गाड़ी में बिटा होता है रेल्स को आप सिचुएशन पता है तो उठता है और इसे दमकाता है इसके कॉलर पकटता है और साइन के पास लेकर आता है उसे दिखाता है और कहता है यहाँ नो पार्किंग है यहाँ मुझे तुम फिर से नहीं दिखने चाहिए फिलिप एक आर्ट ग्यालेर में फिर आता है यहाँ एक painting होती है जिस पर लगता है कि सिर्फ blood छिटकाया गया है इसकी price sales woman जब बताती है तो यह बहुत ही जादा होती है डिल्स इस पर मज़ाग करने लग जाता है वो कहता है यह से painting तो मैं भी बना सकता हो फिलिप उसे समझाने कोशिश करता है कि यह art है आर्ट हम जहाँ से आये है और हमारा world इसमें एक bridge होता है इस bridge का यह एक doorway है डिल्स कहता है कि मचे 50 dollars दो कैसा भी doorway हमें open करकर रख दूँगा डिल्स चॉकलेट खा रहा होता है तो फिलिप उसे पूछता है कि मुझे भी यह चॉकलेट दो उसे कहता है अपने हाथ से ले लो उसका बहुती मज़ा को उड़ाता है और दोनों इस पर हसने लग जाते है नेक सिन में हमें दिखता है कि फिलिप और उसके फ्रेंड की meeting चल रही होती है दिल्स को उन्होंने बाहर बिठाया होता है इसका फ्रेंड उसे कहता है कि मैं तुम्हारे एक कंसर्ण हूँ यह जो तुम्हारा नया character है यह मुझे ज़रा गलत लग रहा है इसका background check मैंने किया है तो यह prison में जा चुका है यह robbery की इलजाम में prison में गया था तुम्हारे जो हाला थे इसमें तुम्हें किसी को भी घर में नहीं रखना चाहिए फिलिप कहता है कि मुझे इससे फरक नहीं पड़ता वो strong है और मैं handicap तू इससे मुझे treat नहीं करता यह कभी कभी तो भूल भी जाता है कि मैं handicap तू यह मेरी तरफ दया से नहीं देखता और एक friend की तरह मुझे treat करता है इसके बाद नेक सीना में दिखा गया है डिल्स घर में होता है और फिलिप की जो assistant होती है उसे अपने room में बुलवाता है उसे अपना bathtub दिखाता है इस assistant को यह जादा कुछ अलग नहीं लगता डिल्स फिर उसे कहता है कि चलो हम इसमें बात लेते है वो भी उसका मजा करने के लिए हा कहती है जब डिल्स अपने सब कपड़ों उता देता है तो वहाँ से वह चली जाती है निजदिन रात में डिल्स और फिलिप की जो servant होती है यह डिनर कर रहे होते है फिलिप अपने assistant से एक letter लिख वा रहा होता है जो पे भी monitor होता है इसमें फिलिप की आवाज हमेशा उसे आती रहती है एक personal letter यह लिख रहा होता है यह monitor फिर servant उसे बंग करने के लिए पोलती है इस letter के बारे में डिल्स पूछता है कि यह कैसे letter है servant के थी है कि एक औरत को letter लिखता है इनके जो relationship होती है यह सिर्फ letter के through चल रही होती है डिल्स को यह बहुत ही आजिब लगता है वो फिर इस servant का मजग नहीं ने लग जाता है वो कहता है यह जो माली है वो हमेशा तुमें देखता रहता है कै तुम दोनों में कुछ हुआ है वो यह थी कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है तुम कुछ ही बात करे हो डिल्स कहता है कि जल से जल कुछना कुछ तो होई जाएगा यह बेचारी शर्मा जाती है रात में फिलिप को बहुत ही जादा तकलिफ होने लग जाती है उसे सास लेने में तकलिफ हो रही हुती है डिल् जुशता है कि जादा बाहर तुम क्यों नहीं जाते है वो कहता है कि मैं पैरलाइस्ट हो पर फिर भी मेरी बॉड़ी ठक जाती है दिल्स कहता है कि तुम्हारी सिचुएशन में कुछ ना कुछ तो होगा तो तुम्हें करना अच्छा लगेगा फिलिप लड़कियों को देखता है और कहता है कि ये करना मुझे अच्छा लगेगा दिल्स कहता है और हसता है ये तो सब को करने में अच्छा लगता है डिल्स को फिर एक सवाल आता है तुमारे जो पूरी बॉड़ी है ये पैरलाइस्ट है तो तुम केसे कुछ कर सकते हो फिलिप कहता है कि मेरे उपर नहीं है जब वर्क करना होता है ये वर्क कर सकता है फिर भी मुझे आराउस तोने के लिए इयर्स है अगर मेरे इयर्स को कोई हाथ लगाता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है डिल्स इस पर बहुत ही हसता है फिलिप को थन लग रही होती है और डिल्स सिगरेट पी रहा होता है तो इस सिगरेट उसके मुव में हो दे देता है यह cigarette picker वो stone हो जाता है फिर एक hotel में आते हुए हमें दिखते है फिलिप को अपनी wife की याद आती है वो कहता है कि वो बहुत ही beautiful थी मैंने उसे बहुत ही ज़ादा प्यार किया था इसकी wife है यह मर चुकी है यह paragliding कर रहा था और मोसम बहुत ही खराब था उसी दिन इसकी wife मर गई थी इसी accident में यह भी paralyzed हो चुका था यह कहता है कि मेरी wife के बिना जीना यह बहुत ही जादा difficult है यह ने बहुत बार try किया था पर कभी भी इन्हें बेटा या बेटी कुछ भी नहीं हुए थे इसलिए इन दोनों ने एक बेटी को अडब कर लिया था रिल्स यह एक केक खा रहा होता है वेटर को कहता है कि बहुत ही घटिया केक है यह melt हो रहा है इसने मोलटनी केक मंगवाय होता है तो इस पर फिलिप हसने लग जाता है फिलिप की wife accident में मर गई थी फिलिप को paragrading करना बहुत ही अच्छा लगता है वो कहता है कि हवा में मैं जब होता हूँ तो मुझे बहुत ही अलावी महसूस होता है जिल्स ने फिलिप से एक अंडा चुराया होता है फिलिप कहता है कि वो मेरी wife ने मुझे दिया था तो में मुझे वो वापस करना है जिल्स मना कर देता है कि उसने चोरिक किया है उसके घर में उसने रख दिया होता है तो उसके sister को pick up करता है उससे पुछता है कि वो कहा है उसके sister को इस Sunday के बारे में कुझी पता नहीं होता डिल्स का जो बदर है ये पकड़ा जा चुका है क्योंकि ये drugs डिल्स कर रहाता पुलिस के पास ये डिल्स उससे छुड़वा कर बाहर लेकर आता है उसे ज़रा धमकता है कि तुम ये फिर से इसा नहीं करोगे पर उसका बदर इसके कुछ भी नहीं सुनता अब नेक्स दिन फिलिप फिर से उस औरत को लेटर लिख रहाता है जिससे वो हमेशा लिखता है इस बार डिल्स भी बहा होता है डिल्स कहता है कि तुम हमेशा उससे लेटर से बात करते हो कभी भी उससे तुमने नहीं देखा है ये बहुत ही आजीव है अगर वो पोटी नीकली, अंधी नीकली, पैरलाइस नीकली तुमारी तरा, तो फिर क्या? तुम्हे उससे फोटो मंहाने चाहिए जब लेटर डिल्स देखता है, तुम्हे उस से कॉल करना चाहिए मिलने के लिए उसे बुलवाना चाहिए फिलिप डरा होता है पर डिल्स उसे confidence देता है वो directly phone लगा देता है और फिलिप के कान पर रख देता है फिलिप और वो औरत पर बात करने लए जाते है और इनमें बहुत ही अच्छी relationship phone पर ही develop हो जाती है ने सिन में फिलिप और डिल्स यह दोनों ओपेरा आये हुए है डिल्स जब यह ओपेरा दिखता है तो यह जाड का costume बैना हुआ आदमी sing कर रहाता है इस singing उसे बहुत ही आजिब लगती है और इस पर यह बहुत ही हसता है इस आदमी का यह बहुत मजा गोड़ाता है फिलिप भी इसको enjoy करता है जिस औरत से फिलिप बात करता है उसे फिलिप का एक photo भी चाहिए है फिलिप यह photo send करने के लिए बहुत ही uncomfortable लता है डिल्स उसे बोलता है तुम handicapped हो इसे उसे फरक नहीं पड़ेगा तुम 6 महिने तक सिर्फ रेडर से बात कर रहे थे उसका मन साप है तुम जैसे हो वैसे तुमें वह accept कर लेगी और एक plus point है कि तुम बहुत ही रीच हो फिलिप कहता है कि हमारी जो relationship है यह intellectual है फिलिप फिर उसकी wheelchair पर की ही photo send करने वाला होता है राट जब होती है तो डिल्स अपने room में painting कर रहाता है जैसे painting art gallery में उसने देखी थी उसी तरह से अगर वो painting कर लेगा तो वो भी sell कर सकता है ऐसा उसे लगता है फिलिप के daughter वहाँ जाती है इसकी painting बहुत ही personal होती है तो उसे पार निकल देता है यह वहाँ से जाने रहे होती और बत्तमीजी से उसे पेश आती है इस पर deals बहुत ही चीट जाता है और फिलिप के पास आ जाता है यह उसे कहता है कि तुम्हारी चो daughter यह बहुत ही बत्तमीज हो चुकी है तुमने मुझे hire किया है कि मैं तुम्हें help कर सकता हूँ मैं इसे ज़रा दो-चार जापड़ों केरा लगा कर सीधी कर सकता हूँ जिस तरह से हमसे पेश आती है यह हमें animals की तरह treat करती है यह बहुत ही बत्तमीज होती जा रही है फिलिप की सर्वंट भी वह होती है तो फिलिप सर्वंट से बुचता है कि क्या यह सब कुछ सही है सर्वंट भी कहती है कि उसे इसकी जरा जरूरत है फिलिप कहता है कि तुम कुछ भी मत करो मैं खुद जाकर उसे टाट कराऊंगा फिलिप रात में अपना mind change कर लेता है जो फोटो से send करनी होती है इसमें जिसमें वो handicap नहीं है वो फोटो send कर देता है अपने में बहुत सारे दिन गुजरत हो दिखते है फिलिप और डिल्स में बहुत आची friendship बन चुकी है यह दोनों अपने अपने काम करते है डिल्स अपने painting पर काम करते है अलग-अलग जगा जाते है और बहुत ही मजा करते है फिलिप भी अपनी बैटी को सिदा करने के लिए थोड़ा सा उसे दाट देता है अप डिल्स ने अपनी painting खतम कर ली है तो सब लोग को दिखाता है असिस्टन को भी दिखाता है तो असिस्टन को यफ पसना आता है उसे किस करनी कोशिश करता है पूर उसे एक जपाड लगा कर वहाँ से चली जाती है धिल्स फिलिप को स्नो में लेकर जाता है उसे मसाज करवाता है सिगरेट बिलाता है यह दोनों बहुत ज़ादा एंजॉय करते है अब फिलिप का पर्दी आता है इसकी जो सब फैमिली होती है यह उसे देखने के लिए आती है फिलिप डिल्स से कहता है कि एक फॉर्मिलेटी कम्प्रिट करने के लिए वो आती है साल में एक बार में जिन्दा हूँ या मर चुका यह देखने के लिए वो आ जाती है इसके लिए हर साल सब्राइस्ट बर्दे पार्टी ये अरेंज करते है, जब एक घर आते हैं, सब रिलेटूज वहाँ आये हुए होते हैं, इन्होंने प्राइवेट मुजिशन्स बुलाया होते हैं, और ये सब गाना सुन रहे होते हैं, डिल्स वहाँ सोट वगरा पहन कराता है, फिलिप की जो असिस्टन होती है, उसके पास उ गुमता है, फिलिप की जो बैटी होती है, वो रो रही होती है, उससे पुछता है कि क्या हुआ है, वो कहती है, जो मेरा बॉइफरेंड था, उससे मेरा ब्रेक अप हो चुका है, उसने मुझे बहुत गंदी-गंदी कालिया दी है, वो उसे बोलती है, इन्हों पैसे प्रिलिप के बर्डी बाटी में उसका एक best friend भी आया हूँ होता है इस friend को ड्रिल्स की painting दिखाता है फिलिप अपने friend को बोलता है तो मैं यह painting buy करनी चाहिए इसकी 11,000 कीमत उसे बताता है इसका friend बोलता है कि नया artist है मुझे buy करना चाहिए या नहीं यह मुझे जारा समझ में पर तुम्हारे जो चॉइस है यह बहुत इसे ही है इसकी प्राइस डबल भी हो सकती है वो अपने फ्रेंड पर ट्रस करता है और यह पेंडिंग बाय कर लेता है अब इस पार्टी में डिल्स सर्वंट से पूछ रहाता है यह जो फिलिप की असिस्टंड है क्या इसकी कोई रि उसे लगता है कि टॉम एंजेरी जैसा यह म्यूजिक है जिस बहुर हो जाता है अपना पॉप म्यूजिक चलाता है और वहाँ खूब नाचता है आज का दिन इन दोनों के लिए बहुत ही एंजॉइफल होता है रात में जो आरत होती है उसने एक लेटर फिलिप को लिखा हो एक्स बॉइफरेंट होता है उसे दमका कर डिल्स आता है उसे माफी मागने के लिए बोल देता है जब फिलिप रेस्टोर में उस औरत से मिलने के लिए आता है तो बहुत देर हो जाती है फिर भी वो नहीं आदी रात हो जाती है तो इसे बहुत बुरा लगता है और ड्रंक हो जाता है, यह डिल्स को call कर दिता है वो कहता है कि हम ज़रा घूमने के लिए बाहर जाना है, एरिपोर्ट पर उसे वो लेकर जाता है, यह दोनों फिलिफ के प्राइवेट जेट में बैट जाते हैं, एक दुसरी जगह आप जाने वाले होते हैं, डिल्स बहुत ही डरा होता है, वो कहता है कि तुम्हारा लग बहुत ही खराब है, तुम पैरलाइस्ट हो, तुम्हारी वाइप भी मर चुकी है, तुम्हारे साथ ही यही सब एक्सिडेंट होते है, मुझे तुम्हारे साथ नहीं मरना, यह बहुत ही फिलिप डिल्स को comfortable महसुस कराने के लिए उसे एक envelope देता है, इसमें bending की 11,000 डॉलर्स होते है, यह फिर हमें एक जगा पर आये हुए है, यह दिखता है, यहाँ सब लोग paragliding कर रहे होते है, फिलिप एक instructor के साथ यह paragliding करने के लिए आगे चला जाता है, डिल्स को भी force करता है और डिल्स भी इसका मज़ा उठाता है, यह बहुत ही enjoyful weekend spend करकर घर आ जाते है, घर आने के बाद डिल्स का जो ब्रदर होता है, यह वहाँ आये होता है, डिल्स का ब्रदर अब घर नहीं जा सकता, क्योंकि जो गैंग थी इसके साथ उसका कुछ गडबर हो चुका है, अगर इसके घर गया तो इसे वह मा सकते है, डिल्स इसे देखता है, उसे उपर लेकर जाता है, इसे बहुत डाटता है, अब इस situation को उसे control करना पड़ेगा, नीचे जब डिल्स जाता है, तो फिलिप और यह दोनों बात करते है, फिलिप उससे बूशता है कि यह कौन है, डिल्स क इसके अंकल भी मर के थे, इसके एंडी थी, जो इन सब को समालती थी, डिल्स के और भी कजन थे, यह सब मिलकर एक घर में रहने लग गए, डिल्स के उपर अब उसके ब्रदर की responsibility है, उसे अपने family को time देना चाहिए, इसी वचे से फेलिप उसे कहता है कि कब तक तुम मुझ लिखाय जाएगा, अब डिल्स भी इसके लिए मान जाता है, जिस दिन वो घर से जा रहा होता है, तो असिस्टन से वो फेल से मिलता है, असिस्टन के साथ उसके फियान से होती है, यह एक्चुल में एक लेजबियन होती है, यह देखकर डिल्स को बहुत ही अच्छा लगता है, उससे अब रिजबियन मिल चुका है कि असिस्टन हमेशा उसे क्यों रिजिस्ट करती थी, सरवन्ट से भी मिलकर वहाँ से चला जाता है, जाते वक्ट नेवर को फेल से कहे कर जाता है, तुम यहाँ पार्किंग नहीं कर सकते है, उसकी फैमिली से जब वो मिलता है, तब मुझे मसाज की ज़रूद नहीं है, वो वहाँ से उसे जाने के लिए बोलता है, वो उस पर हमेशा चीट जाता है, नेक्स सीन में हमें टिल्स एक ड्राइवल कमपनी में जॉब के लिए आया है, यह हमें दिखता है, वहाँ एक पेंटिंग होती है, जॉब इंटर्व्यू लेने वाले लेडी और इसमें इसमें एक बॉर्णिंग हो जाती है, फिलिप को यह जॉब मिल जाता है, एक दिन रात में फिलिप को बहुत ही जादा तकलिफ होने लग जाती है, उसका केरेटेकर उसे हेल्प करने के लिए आता है, वर फिलिप को उससे हेल्प नहीं कि ये फिलिप को एक नहीं जगहा लेकर जाता है फिलिप की दाड़ी बढ़ी उती है तो इसकी दाड़ी भी युद करता है इसकी डाड़ी करते वक्त इसकी स्टेश अलग अलग तरही Asak 18 Hail जैसा लोग उस से दे दीता यह देखन यह बहुत ही हसने लग जाती है इस दिन डिल्स फिलिप को एक अच्छे से रेस्टोरन में लेकर आता है यह दोनों जब बैट जाते हैं तो डिल्स कहता है कि अब मैं यहाँ से चले जाने वाला हूँ तुम्हें एक डेट बर यहाँ आये हुए हो जो आरत थी जो फिलिप से नहीं मिली थी उसी औरत के साथ उसकी डेट डिल्स ने अफ़िक्स की है डिल्स वहां से जाता हुए हमें दिखता है और उसकी जो लाइफ है इसे ओं कंटिनू कर रहा है यहीं मूवे एंड हो जाती है और यहाँ हमें कुछ पताया जाता है इसके बात फिलिप ने शादी कर ली है उसके दो बेटिया भी है डिल्स ने अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट किया उसकी भी शादी हो जुकी है और इसके तीन बच्चे है मुवी के लास्ट में हमें इन दोनों के रियल इमेज दिखाई जाती है ये अवे भी बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स है और एक दूसरे से मिलते रहते है और इनकी लाइफ इसके बाद ही बहुत ही अच्छी है इस movie में बहुत ही अच्छी friendship हमें दिखाई गई थी अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा होगा तो भी इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्रेब कर दिजे bell notification icon भी दवा दिजे यानि कि आपको सब movies मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तब तके लिए thank you और आपने आपका ख्याल रखिए